एक बड़ी खबर निकलकर आ रही है Hyundai Motors India की तरफ से। जैसे कि कंपनी ने भारतीय बाजार में एक्स्ट्रा लॉन्च करने से पहले Casper को ग्लोबली लॉन्च किया था, तो सभी को उम्मीद थी कि Casper माइक्रो एसयूवी ही होगी जो भारतीय मार्केट में आएगी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। लेकिन कंपनी ने Casper के बजाय भारतीय मार्केट में एक्स्ट्रा को लॉन्च किया। बहरहाल अब Hyundai ने Casper नेम प्लेट के लिए एक Trademark दायर किया है और उम्मीद की जा रही है कि Casper नाम की गाड़ी को इंडियन मार्केट में देखा जा सकेगा। हालांकि Trademark दाखिल करने से इस बात की पुष्टि नहीं होती है कि वाहन को उस मार्केट में लॉन्च किया जाएगा या नहीं, क्योंकि व्हीकल की नेम प्लेट और Design को सेफ रखने के लिए निर्माता अक्सर ऐसा करते हैं। हालांकि Casper के साथ ये ज्यादा संभावना नहीं है कि कंपनी इसे भारतीय बाजार में इंजन के साथ लॉन्च करेगी। ऐसा इसलिए भी है क्योंकि माइक्रो एसयूवी साइज में ग्रैंड आई टेन नियोस से भी छोटी है। लेकिन अगर कंपनी ने भारत में Casper नाम को Trademark करवाया है तो इसके पीछे डेफिनेटली कोई ना कोई वजह तो जरूर होगी। और मैं ऐसा इसलिए कह रहा हूं, चाहे कंपनी भारतीय मार्केट में Casper को इंजन के साथ ना लॉन्च करे, लेकिन इस बात की पूरी संभावना है कि कंपनी इसे EV में लॉन्च करेगी, क्योंकि कंपनी पहले से ही Casper के एक इलेक्ट्रिक संस्करण पर काम कर रही है जिसकी टेस्टिंग कंपनी विदेशों में कर रही है और भारत में इसका Trademark करवाने के बाद हो सकता है कि कंपनी इसकी टेस्टिंग भारतीय रोडों पर भी करना बड़ी जल्दी शुरू कर दे। वहीं कंपनी की Casper EV भारत में आने के बाद Tata Punch EV, Tata Tiago EV, MG Comet EV और सिट्रॉन EC3 जैसी अन्य इलेक्ट्रिक कारों से टक्कर लेगी। हालांकि अभी तक इसके बारे में ज्यादा कुछ डिटेल्स बाहर नहीं आए हैं, तो इसलिए इसके बारे में ज्यादा कुछ कह नहीं पाएंगे। वहीं बात करूं इसके Design और Dimensions की, तो Casper Hyundai के K1 platform पर आधारित है, जिसका उपयोग कंपनी i10 के लिए भी करती है। वहीं Casper साइज में कोना और वेन्यू एसयूवी से भी छोटी है। कंपैरिजन के लिए इस कार की लंबाई मात्र 3600 मिलीमीटर ही है, जिसका मतलब ये है कि ये सुजुकी इग्निस और रेनो क्विड के सेगमेंट में आती है। रही बात इसके इंजन और परफॉर्मेंस की, तो हालांकि भारत में Hyundai Casper के इंजन ऑप्शन के साथ आने के चांसेस ना के बराबर हैं, लेकिन हाल फिलहाल में मिलने वाली Casper 1.0 लीटर नेचुरली एस्पिरेटेड और एक टर्बोचार्ज्ड यूनिट के साथ आती है, जहां नेचुरली एस्पिरेटेड इंजन प्रोड्यूस करता है 75 bhp की पावर और टर्बोचार्ज्ड इंजन प्रोड्यूस करता है 99 bhp की अधिकतम पावर। हालांकि Hyundai Casper EV भारत में कब और किस कीमत पर आएगी इसके बारे में अभी तक कोई भी खुलासा सामने नहीं आया है, लेकिन जैसे ही इससे रिलेटेड कोई न्यूज अपडेट बाहर आएगी मैं आपको डेफिनेटली वीडियो के माध्यम से न्यूज अपडेट दे दूंगा। तो गाइज ये थी Hyundai की तरफ से भारत में Casper नाम का Trademark करवाने को लेकर न्यूज अपडेट। होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पे ऑल पे क्लिक करें। तो यही हिंद दोस्तों, have a good day.